नमस्कार, अंतर्राष्ट्रीय खबरों के हमारे इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूँ चंद्रशेखर जोशी। इस बुलेटिन में हम आपको रूबरू करवाते हैं दुनिया भर की हलचल से। तो आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय सुर्खियाँ। गाजा के रफा में अभियान शुरू करने के लिए आईडीएफ तैयार, फलस्तीनियों से सुरक्षित स्थान पर जाने का किया आह्वान। अल मुआसी को घोषित किया सुरक्षित जगह, यूएनआरडब्ल्यूए ने बताया तबाही वाला कदम। यूरोप के पाँच दिन के दौरे पर पहुँचे चीन के राष्ट्रपति ने की फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रों और यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर से मुलाकात। दोनों नेताओं ने व्यापार असंतुलन और यूक्रेन का उठाया मुद्दा। राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा, यूरोप को नीतिगत प्राथमिकता। यूक्रेनी ड्रोन ने रूस के बेलगोरोड में दो बसों पर बरसाए बम, छह की मौत, पैंतीस घायल। राष्ट्रपति पुतिन ने सेना को दिया परमाणु हथियारों के अभ्यास का आदेश। कहा, रूस को निशाना बनाने के लिए अगर ब्रिटेन के हथियार हुए इस्तेमाल तो मिलेगा करारा जवाब। हैश मनी मामले में न्यूयॉर्क की अदालत ने पूर्व राष्ट्रपति donald trump को पाया अवमानना का दोषी, लगाया एक हजार अमेरिकी डॉलर का जुर्माना, दी चेतावनी, कहा गैग आदेश के उल्लंघन पर हो सकती है जेल। मामले में trump पर दूसरी बार लगा है जुर्माना। सैन्य शासित अफ्रीकी देश चाड में राष्ट्रपति चुनाव के लिए डाले गए वोट, वर्तमान अंतरिम राष्ट्रपति हैं प्रबल दावेदार। 2021 में हुए तख्ता पलट के बाद पहली बार चुनाव। और आइए सबसे पहले आपको लिए चलते हैं एशिया की ओर। बात करते हैं इजराइल हमास संघर्ष की। इजरायली सेनाएँ अब दक्षिणी गाजा के रफा शहर में सैन्य अभियान चलाने की तैयारी कर रही हैं। हालाँकि संयुक्त राष्ट्र और अंतर्राष्ट्रीय जगत ने इजराइल के इस कदम को लेकर संयम बरतने की अपील की है, लेकिन संघर्ष विराम की ताजा बातचीत के विफल होने के बाद इजराइल अब इस अभियान को अंजाम देने की कोशिश में लगा हुआ है।
संघर्ष विराम के लिए मिस्र में ताजा बातचीत के विफल हो जाने के बाद इजराइल ने दक्षिणी गजा के रफा शहर से लोगों को निकालने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। रफा शहर में 10 लाख से ज्यादा फलस्तीनियों ने शरण ले रखी है। इजरायली सीमा के नजदीक पूर्वी इलाकों में रह रहे लोगों से खान यूनिस और अल मवासी जाने के लिए कहा गया है। इजरायली सेना का दावा है कि वहां टेंट, खाने, पानी और दवाइयों की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। इस बीच हमास ने रफा के पूर्वी इलाके में आईडीएफ द्वारा हमला किए जाने का दावा किया है। रफा में धमाकों की आवाज भी सुनी गई है। हालांकि इजराइल की ओर से इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। इजराइल के प्रधानमंत्री बेन्यामिन नेतन्याहू ने हमास को हराने के लिए रफा पर हमले को जरूरी बताया। इजराइल का कहना है कि रफा में हमास के हजारों लड़ाके और संभावित रूप से दर्जनों बंधक मौजूद हैं। रफा से निवासियों की निकासी के इजरायली आह्वान को फिलिस्तीनी शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र राहत और कार्य एजेंसी यूएनआरडब्ल्यूए ने भारी तबाही वाला कदम बताया है।
रफा सीमा एकमात्र स्थान है जहां से हमें सहायता मिल रही है। इसलिए यदि यहां सीमा पर सैन्य अभियान होता है तो इससे सहायता लाने, आपूर्ति लाने की हमारी क्षमता प्रभावित होगी।
इस बीच हमास ने कहा है कि रफा में किसी प्रकार के हमले से संघर्ष विराम वार्ता को नुकसान पहुंचेगा। वहीं राष्ट्रपति जो बाइडेन ने रफा में सैन्य अभियान शुरू किए जाने को लेकर प्रधानमंत्री नेतन्याहू से बात की है। उधर यूरोपीय संघ के विदेश नीति के प्रमुख जोसेफ बोरेल ने इजराइल से रफा में हमला नहीं करने का आह्वान किया है। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से ऐसी स्थिति को रोकने के लिए मिलकर काम करने की अपील की है। रफा में रह रहे लोगों का कहना है कि संघर्ष शुरू होने के बाद से ये चौथी बार है जब उन्हें पलायन करने के लिए कहा जा रहा है। रफा में बड़े पैमाने पर हमले की आशंका बढ़ने पर लोग टेंट उखाड़कर दूसरी ओर कूच करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस बीच हिजबुल्लाह ने इजरायली उत्तरी शहर मेटुला के पास एक इजरायली सैन्य ठिकाने को ड्रोन हमले से निशाना बनाने का दावा किया है। इजरायली सेना ने कहा है कि वो अभी तक घायलों या हताहतों की पुष्टि नहीं कर सकती है, लेकिन लेबनान की सीमा से किए गए हमले की पुष्टि की है। इजरायली मीडिया में दो लोगों के घायल होने की बात भी कही जा रही है। उधर अमेरिका के कोलंबिया विश्वविद्यालय ने पिछले हफ्ते फिलिस्तीन के पक्ष में हुए प्रदर्शनों के मद्देनजर 15 मई को होने वाले आयोजन को रद्द कर दिया है। यूनिवर्सिटी ने स्कूल स्तर के कार्यक्रम को रद्द कर दिया। इस कार्यक्रम में छात्रों को समूह में व्यक्तिगत रूप से सम्मानित किया जाता है। कोलंबिया में शुरू हुआ विरोध प्रदर्शन देखते ही देखते दूसरी यूनिवर्सिटियों में फैल गया था। छात्रों ने गाजा में युद्ध विराम के आह्वान के साथ इजराइल से जुड़ी कंपनियों से कॉलेज का संबंध तोड़ने की मांग की थी। अगली खबर की ओर आपको लिए चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया की एयरलाइन क्वांटास एयरवेज ने अपने ऊपर लगे मुकदमे को निपटाने के लिए छियासठ मिलियन डॉलर का जुर्माना भरने पर सहमति जताई है। एयरलाइन पर आरोप है कि उसने पहले से रद्द कर दी गई उड़ानों की टिकटों को अवैध रूप से बेचने का काम किया है। इस जुर्माने की मंजूरी ऑस्ट्रेलिया के संघीय न्यायालय द्वारा दी गई है।
इस मामले में प्रभावित यात्रियों को भी भुगतान किया जाएगा। इसमें हर ग्राहक को 225 ऑस्ट्रेलियाई डॉलर से 450 ऑस्ट्रेलियाई डॉलर के बीच भुगतान किया जाएगा। चलिए अब चलते हैं यूरोप की ओर। चीन के राष्ट्रपति अपनी यूरोप यात्रा के तहत इस वक्त france में हैं। उन्होंने france के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों और यूरोपीय संघ के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयन के साथ एलिसी पैलेस में वार्ता की। इस दौरान जिनपिंग ने कहा कि यूरोप बीजिंग के लिए विदेश नीति की प्राथमिकता बना हुआ है। उन्होंने कहा कि ब्रुसेल्स और बीजिंग को साझेदारी के लिए प्रतिबद्ध रहना चाहिए।
चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग करीब पाँच सालों बाद यूरोपीय देशों की यात्रा पर निकले हैं। इस यात्रा में उनका पहला पड़ाव france है, जहां उन्होंने france के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन और यूरोपीय संघ के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डर लेन के साथ एलिसी पैलेस में वार्ता की। इस दौरान दोनों नेताओं ने जिनपिंग के सामने संतुलित व्यापार का मुद्दा जोर शोर से उठाया। ईयू के अध्यक्ष वॉन डर लेन ने चीन पर आरोप लगाया है कि यूरोपीय बाजार में बढ़ रहे चीनी इलेक्ट्रिक वाहनों और अन्य उत्पादों के कारण यूरोपीय बाजार में डी इंडस्ट्रियलाइजेशन का खतरा बढ़ रहा है। साथ ही यूक्रेन पर चीन के रुख पर भी दोनों नेताओं ने चिंता जताई।
यूरोपीय संघ और चीन के बीच महत्वपूर्ण आर्थिक संबंध हैं। दोनों के बीच प्रतिदिन 1.3 बिलियन यूरो के करीब का व्यापार होता है, लेकिन यह रिश्ते चुनौतियों से भरे हुए हैं। बाजार में उत्पादों की संख्या की असमानता जैसे मुद्दे परेशानी खड़ी कर रहे हैं।
मैं यूरोप और चीन के संबंधों पर बात करने का प्रस्ताव रखता हूँ। हमें व्यापार से संबंधित मुद्दों जैसे बाजारों तक निष्पक्ष पहुंच और स्पर्धा, सामंजस्य स्थापित कर विकास की स्थितियों पर चर्चा करना अहम होगा। हम यूक्रेन और मध्य पूर्व के संकटों पर बातचीत करने पर भी ध्यान देंगे।
वहीं राष्ट्रपति जिनपिंग ने कहा कि यूरोप बीजिंग के लिए विदेश नीति की प्राथमिकता बना हुआ है। उन्होंने कहा कि ब्रुसेल्स और बीजिंग को साझेदारी के लिए प्रतिबद्ध रहना चाहिए।
चीन हमेशा ही यूरोप के साथ संबंधों को बेहतर करने को प्राथमिकता देता है। मुझे उम्मीद है कि चीन france संबंध और चीन यूरोपीय संघ संबंध एक दूसरे को बढ़ावा देंगे और एक साथ विकास करेंगे।
हाल के दिनों में चीन और ईयू के बीच व्यापारिक तनाव काफी बढ़ गया, जब यूरोपीय संघ दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था पर अपनी निर्भरता कम करने के लिए तेजी से आगे बढ़ रहा है। चीन भारी सब्सिडी वाले सस्ते उत्पादों का निर्माण कर रहा है और यूरोपीय देशों की खपत से अधिक उत्पादन कर रहा है। चीन के इस कदम से यूरोप की घरेलू बाजार पर असर पड़ रहा है।
और यूरोपीय बाजारों में चीनी उत्पादों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। इस समस्या से निपटने के लिए यूरोपीय संघ चीन से आयात किए जाने वाली इलेक्ट्रिक कारों पर टैरिफ लगाने की तैयारी कर रहा है। हालाँकि वो पूरी तरह से चीन के साथ संबंधों को खत्म करने के पक्ष में नहीं है। प्रेस की स्वतंत्रता के लिए काम करने वाले एनजीओ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के कार्यकर्ताओं ने शी जिनपिंग का बड़ा विरोध किया और पेरिस में आर्क डी ट्रायम्फ के सामने विरोध प्रदर्शन किया। शी जिनपिंग अपनी यात्रा के दूसरे पड़ाव में सर्बिया और हंगरी का दौरा करेंगे। इन दोनों देशों ने रूस द्वारा किए यूक्रेन पर हमलों के बाद भी रूस के साथ अपने संबंधों को बनाए रखा है। अब देखना ये होगा कि चीन जो दोहरी नीति अपना रहा है, उसमें कितना कामयाब होता है।
रूस और यूक्रेन का युद्ध पहले से भी ज्यादा तेज हो गया है। दोनों पक्ष एक दूसरे के सैन्य ठिकानों पर हमला कर रहे हैं। वहीं रूस ने कथित रूप से पश्चिमी देशों की तरफ से दी जा रही धमकी के जवाब में एक सैन्य अभियान शुरू करने का फैसला किया है, जिसमें परमाणु हथियारों के उपयोग और तैनाती पर ध्यान दिया जाएगा।
रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध तेज होता जा रहा है। अग्रिम पंक्तियों पर हमले के साथ साथ दोनों देश एक दूसरे के सैन्य ठिकानों को भी निशाना बना रहे हैं। रूस के बेलगोरोड क्षेत्र में हुए यूक्रेनी ड्रोन हमले में छह लोगों की मौत हो गई, जबकि अन्य 35 घायल हो गए हैं। इस हमले की चपेट में दो बसें आई हैं। प्रांत के गवर्नर ने घटना की तस्वीर साझा करते हुए बताया कि घायलों में एक व्यक्ति की स्थिति गंभीर है। उधर यूक्रेन के सूमी इलाके में किए गए रूसी ड्रोन हमले में ऊर्जा संयंत्रों को निशाना बनाया गया, जिससे बड़ा इलाका अंधेरे में डूब गया।
रूस के कब्जे और देश के पूर्वी क्षेत्र में सशस्त्र अलगाववादियों के समर्थन की स्थिति में यूक्रेन की संप्रभुता के लिए एकजुटता व्यक्त कर सकते हैं।
ऊर्जा मंत्रालय की ओर से बताया गया कि बिजली बहाल करने का काम सुबह तक जारी रहा।
दरअसल रूस द्वारा क्रीमिया पर नियंत्रण करने और 2014 में पूर्वी यूक्रेन में रूसी समर्थित अलगाववादियों के साथ युद्ध शुरू करने के बाद से अमेरिका कीव का सबसे शक्तिशाली और करीबी सहयोगी रहा है।
इस बीच यूक्रेन ने तेरह में बारह रूसी ड्रोन को मार गिराने का दावा किया है। उधर रूस ने कथित रूप से पश्चिमी देशों की तरफ से दी जा रही धमकी के जवाब में सैन्य अभियान शुरू करने का फैसला किया है, जिसमें परमाणु हथियारों के उपयोग और तैनाती पर ध्यान दिया जाएगा। क्रेमलिन के मुताबिक परमाणु हथियारों का अभ्यास पश्चिमी देशों की तरफ से की जा रही यूक्रेन में सेना की तैनाती का करारा जवाब होगा।
Представитель.
ब्रिटेन, अमेरिका और फ्रांस के प्रतिनिधियों के बयान सामने आ रहे हैं, जिसके अनुसार वह यूक्रेन में सेना की तैनाती को लेकर तैयार हैं। उनका इरादा है नाटो के सैनिकों को सीधे तौर पर रूस के सैनिकों के सामने तैनात करना। रूस इस नए कदम पर विशेष रूप से ध्यान देगा और हर ज़रूरी उपाय भी करेगा।
इस बीच अमेरिका समेत अन्य देशों ने उत्तर कोरिया पर यूक्रेन के खिलाफ रूस को हथियारों की आपूर्ति करने का आरोप लगाया। हालाँकि मॉस्को और प्योंगयांग दोनों ने इन आरोपों से पल्ला झाड़ लिया है। इसके पीछे रूस और उत्तर कोरिया द्वारा पिछले कुछ महीनों में आपसी संबंधों की मजबूती का तर्क दिया जा रहा है। बहरहाल फ्रांस ने यूक्रेन में सेना भेजने की बात से इनकार करते हुए रूस के आरोपों को सिर्फ दुष्ट प्रचार करार दिया है।
france के विदेश मंत्रालय ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इन दावों को खारिज किया। दरअसल फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन ने कहा था कि अगर कीव को जरूरत होगी तो france यूक्रेन में सेना भेजने पर विचार करेगा। रूस ने ब्रिटेन को चेतावनी दी है कि यदि यूक्रेन द्वारा रूस के खिलाफ किए गए हमलों में ब्रिटेन के हथियारों का इस्तेमाल किया गया तो रूस यूक्रेन के अंदर और अन्य जगहों पर ब्रिटिश सैनिकों द्वारा मुहैया कराए जा रहे सुविधाओं पर जवाबी कार्रवाई करेगा। इस बीच विदेश सचिव डेविड कैमरॉन के बयान के बाद उपजे तनाव को देखते हुए रूस ने ब्रिटिश राजदूत निगल केसी को तलब किया। रूस ने france के राजदूत को भी औपचारिक बातचीत के लिए रूसी विदेश मंत्रालय में बुलाया। हालाँकि रूसी विदेश मंत्रालय ने इस बात का स्पष्टीकरण नहीं दिया है कि फ्रांसीसी राजदूत को क्यों बुलाया गया है।
यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं।
बात जब पीढ़ियों के लिए बनने वाले घर की हो तो जिम्मेदारी बड़ी हो जाती है। गैलेंट समझता है ये जिम्मेदारी। अब डबल एम रिब्स के साथ गैलेंट एडवांस टीएमटी रीबार, निर्माण का रियल हीरो।
सर, आप किस एज में रिटायर हुए थे?
फोर्टी।
थर्टी नाइन। सोच रहा था काश मेरी भी रिटायर्ड लाइफ आप जैसी हो।
उसके लिए मैदान में उतरना पड़ेगा।
उतरूँगा ना सर।
अरे भाई यहाँ नहीं, म्यूचुअल फंड्स के मैदान में।
म्यूचुअल फंड्स?
हर महीने इन्वेस्ट करो, फ्यूचर की तैयारी करो।
करोड़ों लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं और देश के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
सही है सर।
तो आ जाओ मैदान में।
म्यूचुअल फंड निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।
ये विशाल है ना, इसका सब प्रॉपर चलता है।
कल उसके बैंक अकाउंट में पंद्रह हजार रुपए का फ्रॉड हुआ है, पता है?
इसको तो कोई टेंशन ही नहीं होती है, देखना।
टेंशन क्यों? मेरी कोई गलती नहीं थी। फिर भी फ्रॉड होने पर मैंने तुरंत बैंक को इन्फॉर्म कर दिया। आरबीआई कहता है अगर आपके अकाउंट से किसी ने धोखे से पैसे निकाले हैं तो बैंक को जल्द से जल्द इन्फॉर्म कीजिए। तीन दिन के अंदर इन्फॉर्म किया तो कोई नुकसान नहीं होगा। जितना लेट करोगे उतना ज्यादा नुकसान। और सुन, सब चलता नहीं है, प्रॉपर चलाना पड़ता है। आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
तुम्हें पता है इन्वेस्टर्स के लिए एक इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है, आईपीएफ। लेकिन अगर तुम्हारा ट्रेड एक्सचेंज पर एग्जीक्यूट नहीं हुआ या फिर कोई गारंटीड रिटर्न्स वाली स्कीम है तो ये आईपीएफ आपकी मदद नहीं कर सकता है।
और अगर आपका ब्रोकर ही डिफॉल्टर बन जाए तो?
तो फिर आईपीएफ आपको कॉम्पेंसेशन दिला सकता है।
कहां से सीखा?
एनएसई की साइट पर।
सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर।
शुक्ला बता रहा था आपके बाबूजी ने जायदाद का कुछ हिस्सा नौकर के नाम कर दिया।
अब नौकर हर काम अपना घर समझ के करेगा।
समर कूल, जो हर दिल करे कबूल।
स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और आइए अब आपको दिखाते हैं अमेरिकाना।
हैश मनी मामले में न्यूयॉर्क में donald trump के आपराधिक मुकदमे की अध्यक्षता कर रहे न्यायाधीश ने सोमवार को पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति को अदालत की अवमानना का दोषी पाया और उन्हें चेतावनी दी कि अधिक उल्लंघनों के कारण जेल जाना पड़ सकता है। न्यायमूर्ति जुआन मर्चन ने उस गैग आदेश का उल्लंघन करने के लिए trump पर 1000 अमेरिकी डॉलर का जुर्माना लगाया। गैग आदेश trump को जूरी सदस्यों, गवाहों और मामले में शामिल अन्य लोगों के बारे में सार्वजनिक रूप से भड़काऊ टिप्पणियां करने से रोकना है। पिछले महीने मुकदमा शुरू होने के बाद से ये दूसरी बार है जब trump पर अदालत की अवमानना का आरोप लगा है। पिछले सप्ताह उन पर 9000 डॉलर का जुर्माना लगाया गया था। नौ उल्लंघनों में से प्रत्येक के लिए 1000 डॉलर लगाया गया था। लैटिन अमेरिकी देश पनामा में हुए चुनाव के बाद जोस राउल मुलिनो अब नए राष्ट्रपति होंगे। पूर्व राष्ट्रपति मार्टिनेली को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य ठहराए जाने से पहले मुलिनो बतौर उपराष्ट्रपति अपनी किस्मत आजमा रहे थे, लेकिन मार्टिनेली के चुनावी दौड़ से हटाए जाने के बाद मुलिनो राष्ट्रपति के उम्मीदवार हो गए। मुलिनो चुनाव तो जीत गए हैं, लेकिन उनके सामने कई तरह की चुनौतियां हैं।
छह महीना पहले व्यवहारिक तौर पर राजनीति से सेवानिवृत्त होने की बात करने वाले जोस राउल मुलिनो अब लैटिन अमेरिकी देश पनामा के नए राष्ट्रपति होंगे। रविवार को हुए चुनाव में मुलिनो ने एक तिहाई से अधिक वोट हासिल करते हुए शानदार जीत दर्ज की है। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में 10 साल की जेल की सजा सुनाए जाने के बाद फायर ब्रांड नेता मार्टिनेली के चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगने के बाद मुलिनो को उनकी जगह उम्मीदवार बनाया गया था। नब्बे फ़ीसदी वोटों की गिनती के बाद चुनाव आयोग ने चौंतीस फ़ीसदी से अधिक मतों के साथ मुलिनो को अनौपचारिक रूप से विजेता घोषित किया है। पच्चीस फ़ीसदी वोट लेकर दूसरे स्थान पर रहने वाले रिकार्डो लोम्बाना ने मोलिनो को उनकी जीत पर बधाई दी है।
मुझे चुनावी न्यायाधिकरण की ओर से यह घोषणा करते हुए खुशी हो रही है कि हमारी अनौपचारिक परिणाम प्रसारण प्रणाली के अनुसार जब आप 2024 के आम चुनाव में अनौपचारिक रूप से राष्ट्रपति पद के विजेता हैं।
फायर ब्रांड नेता मार्टिनेली को चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य ठहराए जाने से पहले मुलिनो बतौर उपराष्ट्रपति अपनी किस्मत आजमा रहे थे, लेकिन मार्टिनेली के चुनावी दौर से हटाए जाने के बाद मुलिनो राष्ट्रपति के उम्मीदवार हो गए। मार्टिनेली फ़िलहाल गिरफ्तारी से बचने के लिए निकारागुआ के दूतावास में शरण ले रखी है। वहीं से उन्होंने मुलिनो के पक्ष में अभियान चलाया। माना जा रहा है कि मुलिनो को मार्टिनेली की लोकप्रियता और उनके कार्यकाल में तेज़ी से बढ़ती अर्थव्यवस्था का लाभ मिला। चुनाव संपन्न होने के बाद मुलिनो दूतावास में मार्टिनेली से मिलने गए और दोनों ने गले लगकर कहा, हमारी जीत पक्की है और नतीजे भी उनके पक्ष में रहे। नवनियुक्त राष्ट्रपति मुलिनो ने देश की जनता का आभार व्यक्त किया है।
मैं एक खुले और व्यवस्थित परिवर्तन को आगे बढ़ाने का भरोसा दिलाता हूँ, जिसकी हम सभी आकांक्षा करते हैं। यह एकमात्र तरीका है जिससे हमें पता चल सकता है कि हम कहाँ थे और कहाँ जा रहे हैं।
पनामा में बहुत से लोगों को मार्टिनेली के कार्यकाल 2009 से 2014 के दौरान किए गए विकास कार्यों को बहाल किए जाने का इंतजार है। इस दौरान देश के बुनियादी ढांचों में तेजी से उछाल, नहर का विस्तार और मध्य अमेरिका की पहली मेट्रो लाइन के निर्माण जैसे बड़े कार्य किए गए थे। महँगाई, जीवन यापन की उच्च लागत और बढ़ते अपराध चुनाव में मुख्य मुद्दे थे। जनता ने मुलिनो की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के साथ भ्रष्टाचार के खिलाफ जंग छेड़ने समेत दूसरे चुनावी वादों पर भरोसा किया। पनामा के राष्ट्रपति पद की सीमा एक कार्यकाल है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर 2023 में 7.3 प्रतिशत से घटाकर इस वर्ष 2.5 फीसदी होने का अनुमान जताया है। इसका कारण पनामा नहर है, जहां से दुनिया का समुद्री व्यापार लगभग 6 प्रतिशत होता है, लेकिन भयानक सूखे के कारण यातायात को सीमित कर दिया गया है। मुलिनो के एक और सिरदर्द कोलंबिया और पनामा के बीच डेरियन गैप इलाका है। इसके माध्यम से पिछले साल पाँच लाख से अधिक प्रवासियों ने इधर का रुख किया था।
और आइए अब देखते हैं अफ्रीका नामा। अफ्रीकी देश चाड में चुनाव चल रहा है। यहाँ अंतरिम राष्ट्रपति मेहमत इदरीस डेवी को मुख्य दावेदार माना जा रहा है। डेवी यूनाइटेड चाड गठबंधन के तहत चुनाव लड़ रहे हैं। इसमें सरकार समर्थक कई अन्य दल भी शामिल हैं। देवी चाड के सबसे युवा नेताओं में से भी एक हैं। हालाँकि देवी के साथ साथ चाड का पिछले कुछ सालों का इतिहास अगर हम देखें तो वो लोकतांत्रिक नहीं रहा है।
अफ्रीकी देश चाड के मतदाताओं में सुबह से ही भारी उत्साह देखने को मिला। अफ्रीका के साहिल इलाके के कई देशों में हुए तख्तापलट के बाद क्षेत्र में पहला चुनाव है। चुनाव में कुल 8.5 मिलियन मतदाता हैं। चुनाव मैदान में एक महिला समेत कुल 10 उम्मीदवार हैं। अंतरिम राष्ट्रपति मोहम्मद इदरीस डेबी को मुख्य दावेदार माना जा रहा है। कई विपक्षी उम्मीदवारों के नामांकन को अनियमितताओं के चलते खारिज कर दिया गया था। तीन दशकों से अधिक समय तक देश की सत्ता पर काबिज डेबी के पिता की 2021 में हत्या कर दी गई थी। इसके बाद सेना ने संविधान को भंग कर दिया। 18 महीनों के लिए देश का नेतृत्व करने के लिए एक सैन्य परिषद की स्थापना की घोषणा की। डेबी इस परिषद के अध्यक्ष बनाए गए। पिछले साल डेबी ने जब 18 महीने पुरानी अंतरिम सरकार को दो साल और बढ़ाने का ऐलान किया तो देश भर में विरोध प्रदर्शन भड़क उठा था। डेबी यूनाइटेड चाड गठबंधन के तहत चुनाव लड़ रहे हैं। इसमें सरकार समर्थक कई अन्य दल शामिल हैं। डेबी चाड के सबसे युवा नेताओं में से एक हैं, लेकिन शुरू से ही एक वर्ग उन पर पद छोड़ने के लिए दबाव बनाता रहा है। संविधान के अनुसार राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद संसद का अध्यक्ष देश का शासक होगा। इसके बावजूद उन्होंने अंतरिम सरकार का कार्यकाल कई महीनों बढ़ाकर 10 अक्टूबर 2024 कर दिया।
हम दुनिया के उन सभी देशों के साथ काम करेंगे जो राज्य की संप्रभुता का सम्मान करते हैं। जब तक वे हमारा सम्मान करते हैं, हम उनके साथ काम करेंगे, हम उनके साथ सहयोग करेंगे।
जानकारों को मानना है कि डेबी अपनी स्थिति को वैध बनाने के लिए 2022 में विपक्ष के प्रमुख नेताओं के साथ शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए। उन्होंने जनमत संग्रह के द्वारा संविधान में बदलाव का प्रस्ताव भी रखा। 2023 में कराए गए जनमत संग्रह में चाड के लोगों ने कई प्रस्तावों को हरी झंडी दी। इसमें राष्ट्रपति का कार्यकाल छह से घटाकर पाँच साल करने और चुनाव लड़ने की उम्र को 40 से घटाकर 35 वर्ष करने के साथ ही सत्ता हस्तांतरित करने के लिए स्थानीय परिषदों के गठन के प्रस्ताव शामिल था। डेबी के तीन साल के शासन में उनके पिता की शैली की झलक देखने को मिली। उन्होंने 2022 के विरोध प्रदर्शनों को कुचलने के लिए विपक्ष पर कठोर से कठोर कदम उठाए। प्रमुख विपक्षी नेताओं को परेशान किया गया। कई को तो जान से हाथ भी धोना पड़ा। मरने वाले नेताओं में उनके एक चचेरे भाई यहया डिल्लो भी शामिल हैं। डेबी के एक और रिश्तेदार जो डिल्लो के सहयोगी थे, उन्हें जेल में ठूस दिया गया। लेकिन साथ ही उन्होंने दूसरे विपक्षी दलों को अपने साथ भी मिलाया, उन्हें उच्च पदों पर नियुक्त किया। ऐसी ही रणनीति कभी उनके पिता कई बार अपना चुके थे। कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि चुनाव डेबी को सत्ता पर अपनी पकड़ सुनिश्चित करने में मदद करने के लिए महज एक औपचारिकता है। हालाँकि विपक्षी सदस्यों के साथ शांति वार्ता के दौरान नए सुधारों पर सहमति के तहत डेबी की सरकार ने जनवरी में राष्ट्रीय चुनाव प्रबंधन एजेंसी और संवैधानिक परिषद की स्थापना की। आलोचकों का कहना है कि राष्ट्रपति डेबी द्वारा चुने गए आयुक्तों से निष्पक्ष चुनाव की कैसे उम्मीद की जा सकती है। चाड की पहले से ही खराब अर्थव्यवस्था पिछले एक दशक में और सिकुड़ गई है। असुरक्षा और तेल राजस्व पर अत्यधिक निर्भरता इसके मुख्य कारक हैं। यूक्रेन में युद्ध के कारण उच्च खाद्य कीमतों के अलावा चाड लाखों शरणार्थियों की समस्या से जूझ रहा है। चाड नाइजीरिया के साथ लगने वाली सीमा पर आतंकी बोको हराम के खतरे से निपटने की भी कोशिश कर रहा है।
और आइए अब आपको दिखाते हैं विश्व संस्कृति। विश्व संस्कृति में आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं दुनिया की सबसे लंबी ब्रेड। इस ब्रेड की कुल लंबाई 143 मीटर है। इसे france में तैयार किया गया है। इसे तैयार करने वाले Bakers की टीम ने baguette यानी कि इस लंबे ब्रेड के कुछ हिस्से को वहां मौजूद प्रशंसकों में बांट दिया, जबकि बाकी बचे ब्रेड को बेघरों में दान कर दिया गया।
दुनिया की सबसे बड़ी baguette, इस ब्रेड की कुल लंबाई 143 मीटर है। इसे france के Bakers की एक टीम ने तैयार किया है। baguette एक पतली और लंबी डबल रोटी होती है जो कम से कम 60 सेंटीमीटर या लगभग 2 फीट लंबी होती है।
इसे france का राष्ट्रीय प्रतीक भी माना जाता है। दरअसल इसकी शुरुआत france में हुई थी। इन दिनों इसका चलन सभी यूरोपीय देशों में है। इसे नाश्ते से लेकर रात के खाने तक किसी भी वक्त खाया जा सकता है। france की राजधानी पेरिस के उपनगर सेवरिन में फ्रांसीसी बेकर्स की 18 सदस्यीय टीम ने 5 मई को दुनिया के सबसे लंबे 143.53 मीटर के बैगुएट का नया विश्व रिकॉर्ड बनाया। इससे पहले ये विश्व रिकॉर्ड Italy के बेकर्स के नाम था, जब पाँच साल पहले Italy के कोमो में 133 मीटर लंबा बैगुएट बनाया गया था। लेकिन france का बैगुएट 10 मीटर लंबा है। बैगुएट की लंबाई के नए विश्व रिकॉर्ड के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा आधिकारिक तौर पर पुष्टि की गई है।
जब baguette की अंतिम लंबाई नापी गई तो इसे पिछले 132.63 मीटर के रिकॉर्ड को तोड़ते हुए एक बड़ा रिकॉर्ड दर्ज किया। मैं पुष्टि कर सकती हूँ कि यह प्रयास सफल रहा है।
इसे तैयार करने वाले बेकर्स की टीम ने बैगुएट के कुछ हिस्से को वहाँ मौजूद प्रशंसकों में बांट दिया, जबकि बाकी बचे ब्रेड को बेघर लोगों में दान कर दिया गया। French bakers ने National Confederation of French Bakers and Pastry Chef द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान इस बैगुएट को तैयार किया था। गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार बैगुएट को दुनिया भर में मान्यता प्राप्त है। ब्रेड की मोटाई एक सिरे से दूसरे सिरे तक कम से कम पाँच सेंटीमीटर या दो इंच से थोड़ी कम होनी चाहिए। साथ ही बैगुएट 60 सेंटीमीटर या लगभग दो फीट लंबा होना चाहिए और इसका वजन कम से कम 250 ग्राम या लगभग आधा पाउंड होना चाहिए। इसके अलावा इसे केवल गेहूँ के आटे, पानी, नमक और खमीर से ही बनाया जाना चाहिए।
हमने पूरी प्रक्रिया के दौरान गंभीरता से इस पर नज़र रखी। कई बार डर भी लगता था। आटा सानने से लेकर ओवन चढ़ाने और उतारने तक काफ़ी सावधानी बरती गई। टीमों को आकार देते समय सब कुछ अनिवार्य रूप से तनावपूर्ण था।
फ्रांसीसी शहर सेवरस में 18 विशेषज्ञ बेकर्स की एक टीम द्वारा बनाए गए बैगुएट को पकाने के पहले इसका वजन एक सौ बावन किलोग्राम या 335 पाउंड आटा था। इस ब्रेड को बनाने में इस्तेमाल की गई सामग्री में 90 किलो आटा, 60 मीटर पानी, 1.2 किलो नमक और 1.2 किलो खमीर शामिल था। French bakers ने ब्रेड बनाने के लिए कई घंटों की तैयारी सुबह तीन बजे से ही शुरू कर दी थी। इसे पकाने के लिए एक खास किस्म के तंदूर का इस्तेमाल किया गया, जो एक बड़े शिविर के आकार का था। इस पंखे में पहिया लगा हुआ था, जो बहुत ही धीमी गति से चल रहा था।
तो अंतर्राष्ट्रीय खबरों में फिलहाल इतना ही। आप हमारी अंतर्राष्ट्रीय खबरों की टीम को इजाज़त दीजिए, लेकिन मेरे साथ कुछ ही देर में आप देख सकते हैं सौ खबरें फटाफट अंदाज में। नमस्कार।